Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ ना एक प्रोडक्ट का review शेयर करने जा रही हूँ या एक प्रोडक्ट शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि मैंने इसको दो चार बार काफ़ी बार यूज़ कर लिया है, मेरे ख्याल से दो चार बार से ज़्यादा ही, क्योंकि सुबह शाम जब भी खाना बनता है तो इसको तो ज़रूर यूज़ करते हैं, क्योंकि ये डेली आप मतलब डेली लाइफ जो किचन में आप काम करते हैं उसके लिए बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। तो ये मैंने लिया है इनालसा का electric Chopper. तो पहले जो मैं मैनुअल वाला जो chopper होता था ना, धागे से खींचने वाला, वो यूज़ करती थी, बट उसमें यही प्रॉब्लम होती थी, धागा कभी लूज़ हो जाता था, कभी टूट जाता था। तो इस बार मैंने स्विच किया है electric Chopper पे। तो ये इनालसा का है और ये हम लोगों ने लोकल स्टोर से लिया है। इसका जो प्राइस है वो कुछ थर्टीन नाइन्टी इसका जो प्राइस था, दो साल की वारंटी है। टू फिफ्टी वाट्स का इसका जो मोटर है वो है। तो वारंटी में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कस्टमर केयर का नंबर दिया हुआ है, उस पर कॉल करके हम बुला सकते हैं, वो घर पे आके रिपेयर कर देंगे। तो मैं आपको कुछ चीज़ें Chop करके दिखा रही हूँ जो मैं यूज़ कर रही थी उस टाइम खाना बनाने में। तो सबसे पहले मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को Chop किया, जो कि मतलब विद इन अ सेकेंड्स वो Chop हो गया। तो बहुत ही कम टाइम लगता है और बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। अगर आपको किचन में जल्दी जल्दी काम निपटाने हैं तो उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। तो देखिएगा आप, प्याज भी कितनी जल्दी Chop हो जाते हैं। ऊपर एक बटन लगा हुआ है इसमें, तो उस बटन को बस प्रेस करना है, वो मोटर चल जाएगी, नीचे ब्लेड से आपकी चॉपिंग चलती रहेगी। और इसका जो वायर है वो भी, उसकी भी लेंथ काफ़ी अच्छी खासी है, तो आप आराम से इसको प्लग में लगा के यूज़ कर सकते हैं अपनी किचन में। अब मैं इसको नेक्स्ट डे यूज़ कर रही हूँ, तो नेक्स्ट डे मैं ये इसको यूज़ कर रही हूँ वेजिटेबल टिक्की बनाने के लिए। तो पहले जब मैं वेजिटेबल टिक्की बनाती थी तो मैं ग्रेट करके बनाती थी, इस बार मैंने सोचा chopper को यूज़ करती हूँ। तो मैंने सारी सब्जियाँ ले ली है यहाँ पे, जैसे कि शिमला मिर्च है, प्याज है यहाँ पे, और सबसे बड़ी बात गाजर, क्योंकि गाजर थोड़ा सा हार्ड होता है तो उसको भी देख लेते हैं कि वो कैसे उसकी चॉपिंग होती है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा छोटे पीसेस में काट लूँगी प्याज वगैरह को, ताकि आराम से जगह बन जाए और मोटर पे ज़्यादा ज़ोर ना पड़े, क्योंकि प्रोडक्ट तो अपना ही है, हमें ख़राब तो करना नहीं है। तो मैंने एक ले लिया है अदरक का टुकड़ा, मैं प्याज डाल लूँगी और गार्लिक डाल लूँगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा स्वीट कॉर्न डालूँगी। आ, मुझे ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा, बहुत कम टाइम में चॉपिंग हो जाती है। बट एक चीज़ जो इसमें होनी चाहिए, इसमें दो ब्लेड होने चाहिए थे। ब्लेड आप देखेंगे सिर्फ एक ब्लेड है नीचे की तरफ, बट फिर भी ये बहुत अच्छा काम करता है। ऐसा मुझे लगा कि दो ब्लेड होते तो शायद थोड़ा और अच्छे से चॉपिंग हो जाती, बट ठीक है, इसमें भी बहुत अच्छी चॉपिंग हो रही है इसमें। तो आप देख सकते हैं ऐसे रेड कलर का बटन है, बस उस बटन को दबाना है, अपने chopper को सेट करना है और कितनी जल्दी आपकी चॉपिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो आप वीडियो में देखिए कि सारी सब्जियां कितने बढ़िया तरीके से Chop हो रही है।
तो ये देखिए, अब मैं इसमें थोड़ा स्वीट कॉर्न ऐड कर लूँगी। मैंने पहले थोड़ा सा ऐड किया था, फिर बचा लिया था, फिर मैं उसको भी ऐड कर लूँगी और सबकी चॉपिंग कर दूँगी। तो ये देखिए कितना फाइनली फाइनली Chop हो चुका है इसमें और कितना बढ़िया लग रहा है ये। अब हम इसकी टिक्की प्रिपेयर करेंगे और ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है अगर आप अपनी डाइट में इंक्लूड करना चाहते हैं। तो इसमें मैं सारे मसाले ऐड कर रही हूँ, जैसे कि मैंने नमक ऐड किया है, लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करूँगी और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करूँगी मैं इसमें। मैं इसमें बाइंडिंग के लिए ब्रेड डाल रही हूँ। मगर बट अगर आप इसको बिल्कुल अच्छे से हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं, आप इसमें चावल का आटा ऐड कर सकते हैं या कुछ और हेल्दी ऑल्टरनेटिव आप चूज़ करके इसकी बाइंडिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये ब्रेकफास्ट रेसिपी भी हो सकती है, आप लंच में खा सकते हैं, एज अ स्नैक खा सकते हैं इसको। और आपने देखा chopper ने कितना बढ़िया काम किया। तो मैं आपको दोनों चीज़ें दिखा रही हूँ इसमें, अपनी ये रेसिपी भी दिखा रही हूँ और अपने chopper के बारे में भी बता रही हूँ आपको। तो ये ऑनलाइन अमेज़ोन वगैरह पे भी अवेलेबल है। तो अगर आप कुछ ऐसी चीज़ का सर्च कर रहे हैं तो ये आपको ज़रूर लेना चाहिए। तो ब्रेड मिला के मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मैं सबको टिक्की की शेप दे दूँगी और बहुत ही कम ऑयल में मैं इसको बनाऊँगी। तो मैं इसको तवे पे हल्का हल्का ऑयल लगा के सेक लूँगी और ग्रीन चटनी के साथ हम इसको खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट, मतलब शिमला मिर्च, गाजर वगैरह को अगर कंबाइन करके इसकी कोई डिश बनाई जाए ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये।